ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam दूसरा कैंटो छठा अध्याय पैंतीसवां श्लोक। तो चर्चा चल रही है नारद मुनि और ब्रह्मा जी के बीच में, जिसमें कि ब्रह्मा जी बता रहे हैं कि ऑल्दो मैं संसार को बनाता हूँ, लेकिन पिछले श्लोक में उन्होंने बताया कि मैंने भगवान के चरण कमलों को अत्यंत उत्कंठा से पकड़ रखा है और इस कारण से मैं बचा हुआ हूँ। इतनी बड़ी क्रिएशन करने के बाद भी मेरा दिमाग खराब नहीं होता, जैसे कि कोई आदमी बहुत बड़ा फैक्ट्री बना देता है, बिजनेस एम्पायर बना देता है, उसका दिमाग ही खराब हो जाता है, वो अपने आप को सब कुछ मानने लगता है। लेकिन ब्रह्मा जी कह रहे हैं सिंपली बिकॉज मैं भगवान के चरण कमलों को पकड़ के रखता हूँ, यानी कि उनका दास बना रहता हूँ, इसलिए I am safe, इसलिए मैं जो भी कहता हूँ सत्य है। अब बताते हैं, सा अहम समाम्यान समामनाया मया तपा मया प्रजापतीनाम अभिवंद अभिवंदित पति आस्थाया योगम निपुणम समाहिता तमना अध्यगच्छम यतः आत्मसंभवा। यद्यपि मैं वैदिक ज्ञान की शिष्य परंपरा में दक्ष हम्म, महान ब्रह्मा के रूप में विख्यात हूँ, मुझे लोग जानते हैं कि वैदिक ज्ञान का जो परम ज्ञाता है वो ब्रह्मा है, मुझे बड़ा माना जाता है, शिष्य परंपरा में बड़ा उच्च स्थान प्राप्त है ब्रह्मा जी को। और यद्यपि मैंने सारी तपस्याएं करी हैं, तथापि मैं योग शक्ति एवं आत्म साक्षात्कार में पटु हूं। मैं योग शक्ति में भी पटु हूं, वास्तव में ब्रह्मा जी हैं। हाँ, और मुझे सादर प्रणाम करने वाले जीवों के महान प्रजापति मुझे इसी रूप में मानते हैं। बड़े बड़े प्रजापति मुझे महान ज्ञानी योगी पिता के रूप में मानते हैं। तो भी मैं उन तो भी मैं उन भगवान को नहीं समझ सकता जो मेरे जन्म के मूल उद्गम है। हम्म, देखिए अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि ब्रह्मा जी जैसा कोई व्यक्ति है नहीं संसार में। देखिए संसार में सबसे रिच आदमी को कितनी इंपॉर्टेंस दी जाती है, दी जाती है कि नहीं? हर जगह उसको प्रेफरेंस दी जाएगी जो सबसे रिच व्यक्ति होगा, तो सबसे बड़ा इंटेलिजेंट व्यक्ति होगा। सोचिए ब्रह्मा जी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो पूरे के पूरे संसार के डिजाइनर क्रिएटर हैं। कितनी बड़ी पोजीशन है भौतिक दृष्टि से भी। हम्म? ऐसे व्यक्ति कह रहे हैं कि मेरे पास ये सारा ज्ञान है, मेरे पास ये सारी योग शक्तियां हैं, मैं ब्रह्मांड के कोने कोने से वाकिफ हूं कि उस कोने में क्या है, इस कोने में क्या है, जिसको साइंटिस्ट लोग ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं वो मुझे पहले से ज्ञात है, फिर भी मैं भगवान को नहीं समझ सकता जो मेरे जन्म के कारण है। अपने ही पिता को ना समझने का असमर्थता ब्रह्मा जी दिखा रहे हैं। हुँ?
ब्रह्मा जी भगवान को थोड़ा थोड़ा तब समझ पाए, कब समझ पाए? फिर ब्रह्मा जी भगवान को कैसे समझे कि उन्होंने उनके चरण पकड़, कमल पकड़ लिए? जब उन्होंने अपने हृदय से, हाँ, अपने हृदय की उत्कंठा से उनकी सेवा करना प्रारंभ किया, जिसको हम भक्ति योग कहते हैं। हम्म? अतः भगवान की को सेवा की निष्ठापूर्ण उत्कंठा द्वारा ही जाना जा सकता है। इसलिए भगवान कहते हैं क्या कि भक्त्या माम अभिजानाति, कि मेरे को केवल भक्त ही समझ सकते हैं, ऐसा Bhagavad Gita में बताया। हाँ, और बताते हैं कि ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा ना सोचती न कांक्षति समः सर्वभूतेषु मदभक्ति लभते परम, कि बड़े से बड़े मुक्त व्यक्ति भी मुझे नहीं समझ सकते। बड़े से बड़ा मुक्त व्यक्ति जो आत्मा के लेवल पर स्थित है, ज्ञानी बन जाता है, उसका भक्ति वहां से शुरू होता है। यानी कि भक्ति ज्ञान से ऊपर है, सेल्फ रियलाइजेशन के भी ऊपर है। हाँ, भक्ति में व्यक्ति भगवान की प्रेममयी सेवा करना प्रारंभ करता है। इसलिए केवल ज्ञान लेने से काम नहीं चलेगा। यदि आप लोग कक्षा को इसलिए सुनते हैं कि हम सुने जरा भागवतम में क्या है, क्रिएशन कैसे हुई, इसमें ये कैसे हुआ, ये तत्व कैसे आया, ये तत्व कहाँ चला गया, इस ज्ञान से कुछ लाभ नहीं होगा। ध्यान रखिए, लाभ तब होगा जब हम भगवान की प्रेममयी सेवा शुरू करेंगे, हम्म? चाहे थोड़े थोड़े लेवल पर। आप बोलेंगे प्रेम तो अभी कैसे आएगा, नहीं आएगा तो कुछ कुछ तो कर ही सकते हैं ना। हमारे परंपरा में हमारे आचार्यों ने कहा कि भगवान का, भगवान का नाम जप करना चाहिए हमें, हम्म? भगवान का गुणगान करना चाहिए जब मौका मिले, भगवान का प्रचार करना चाहिए दूसरे लोगों को, इस तरीके से भगवान की आरती करनी चाहिए इत्यादि। ऐसे बहुत सारे कार्य हैं जो किए जा सकते हैं ना, जिसको हम नवधा भक्ति कहते हैं। तो नवधा भक्ति में श्रवणम, कीर्तनम, दास्यम, साख्यम, आत्मनिवेदनम, अर्चनम, वंदनम इत्यादि आते हैं। तो ये जो तरीके हैं ये आसान तरीके हैं। ज्ञान लेने के साथ साथ क्यों नहीं हम भगवान की आरती कर सकते हैं जैसी परंपरा में बताई गई, क्यों नहीं हम उनको भोग लगा सकते हैं, क्यों नहीं हम उनकी, उनके नामों का जप कर सकते हैं, क्यों नहीं हम उनका हरे कृष्णा कीर्तन कर सकते हैं, हम्म, इत्यादि। साथ साथ ये करेंगे तो आप देखेंगे कि भगवान की कृपा मिलेगी, तब भगवान अपने आप को रिवील करेंगे, उजागर कर देंगे हमारे सामने। हम्म, नहीं तो हम कितने भी तपस्याएं कर लें, आ, हमारा, हम कभी भगवान को जान नहीं सकते, क्योंकि भगवान को का पर्दाफाश नहीं किया जा सकता ना। इट्स नॉट लाइक कि कोई पर्दे को हटाया भगवान देख लिए, जब भगवान चाहेंगे तभी हम उनको देख पाएंगे, ऐसा इसमें बताया गया। तो भग-, ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि मैं नहीं जान सकता उस परम हाँ, पुरुष को अपने ज्ञान से, अपने योग से। नतोस्महम नतोस्मि अहम तत्चरणम समीयुषाम भवदछिदम स्वस्ति अयनम सुमंगलम यही आत्म माया विभवम स्म पर्याग पर्यगात यथा नभः स्व अंतम अथा अपरे कुतः। अतः मेरे लिए श्रेष्ठकर होगा, मेरे लिए क्या श्रेष्ठकर है ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि मैं उनके चरणों में आत्मसमर्पण कर दूं। हम्म?
बस यही तो जीवात्मा को करना है केवल। श्रील प्रभुपाद ने हमें यही बताया कि जीवात्मा को ज़्यादा कुछ नहीं करना है, भगवान के आगे नतमस्तक कर देना है, सोचना नहीं है ज़्यादा, संशय नहीं करना है, जैसा हम गीता में सुनते हैं, संशय आत्मा विनश्यति। संशय नहीं करना है, संकल्प करना है कि मैं भगवान के चरणों में आत्मसमर्पण कर रहा हूँ and there is no second thought. ऐसा नहीं है कि कल मैं इस विचार पर, अपने इस विचार पर फिर से विचार करूंगा, अपने इस डिटर्मिनेशन पर, संकल्प पर फिर से विचार करूं, नहीं। हम्म, जो संकल्प को ही रिवाइज करता रहे वो आदमी मूर्ख है। हाँ, उसकी बुद्धि, उसके अंदर विल पावर नहीं है। हम्म, जो संकल्प को ही रिवाइज करता रहता है, जब संकल्प गुरु और शास्त्र के अनुसार है, उस पर दोबारा जाने का जो व्यक्ति जाता है वो असल में बुद्धिमान व्यक्ति नहीं है। यहाँ बता रहे हैं कि मेरे लिए श्रेयस्कर होगा कि मैं उनके चरणों में आत्मसमर्पण कर दूं, क्योंकि केवल वे ही मनुष्य को जन्म मृत्यु के चक्र से उबार सकते हैं। हम्म। हमारा जीवन जो हमें डाउट पैदा करने को मजबूर कर रहा है भगवान पर, भक्ति के प्रोसेस पर, क्या ये जीवन हमें जन्म मृत्यु से उबार देगा? क्या हम इतना नहीं सोच पा रहे कि ये जो भौतिक जीवन है इसमें मृत्यु अवश्यम भावी है? हम्म। क्या हम इतने इंटेलिजेंट नहीं है कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कुछ विचार करें? आज हमें डाउट हो जाता है कि क्या ये रास्ता सही है, बट ऐसा शास्त्र बताते हैं कि महाजन ये न पथा सगंथा। क्या हमें नारद मुनि पे भरोसा नहीं है? क्या हमें ब्रह्मा जी पे भरोसा नहीं है? क्या हमें मध्वाचार्य माधवेंद्र पुरी पे भरोसा नहीं है? क्या हमें चैतन्य महाप्रभु भरोसा नहीं है? क्या हमें रूप सनातन पे भरोसा नहीं है? क्या हमें श्रील प्रभुपाद पर भरोसा नहीं है? किस किस व्यक्ति को हम इग्नोर करेंगे? क्या हमें गीता भागवतम पे भरोसा नहीं है? इसलिए बड़ा ही नॉर्मल सेंस का व्यक्ति भी इसको समझ पाएगा कि मेरी बुद्धि इन इतने ऐतिहासिक, इतने महान लोगों के समान नहीं है। हम्म? क्या हम इन सबको एक काल्पनिक वस्तु मान लें, एक काल्पनिक कैरेक्टर मान लें? अगर एक काल्पनिक कैरेक्टर मान लें तो श्रील प्रभुपाद ने जो बारह तेरह सालों में किया उसको कौन एक्सप्लेन करेगा, बताइए? Who can explain कि एक आदमी जो कि चालीस रुपए लेके जाता है वो पूरे संसार में एक सौ आठ मंदिर बना देता है, हुँ? और लाखों करोड़ों लोगों के रूप में फॉलोशिप बना लेता है। क्या ये किसी आदमी के बस की बात है? नहीं, इससे साफ पता चलता है कि इसके पीछे भगवान का हाथ है। फिर भी हमें डाउट हो जाता है, हुँ? इतनी बड़ी घटना देखने के बाद भी। हुँ? इसलिए कहते हैं कि मेरे लिए श्रेयस्कर होगा कि मैं उनके चरणों में आत्मसमर्पण कर दूं, that is best for me, because मैं नहीं जान सकता क्या सही है क्या नहीं है। मुझे बस रास्ते में चलना है, जो रास्ता मुझे भगवान दिखाए, क्योंकि केवल वे ही मनुष्य को जन्म मृत्यु के चक्र से उबार सकते हैं। ऐसा आत्मसमर्पण कल्याणप्रद है और इससे समस्त सुख की अनुभूति होती है। हम्म, इसको आजमा के देख लीजिए, और आपने आजमाया भी हुआ है, फिर प्रॉब्लम क्यों हो जाती है? क्योंकि बीच बीच में हमारे मित्र, हमारे संबंधी, हमारे कौन कौन आके हमें कंफ्यूज कर देते हैं। क्या आप लोगों को इस प्रोसेस को करके आनंद नहीं आया?
फिर बीच बीच में गुस्सा, झगड़ा या कंफ्यूजन या डाउट आता क्यों है? क्योंकि बीच बीच में हमारे हृदय में इंद्रिय तृप्ति करने का मन हो जाता है और हम अचानक से परेशान हो जाते हैं, हमारा विद्रोह करने का मन करता है। हुँ? सोचिए, जब जब हमने विद्रोह किया, आत्म तुष्टि करने का प्रयत्न किया, क्या उससे हमें फ्रस्ट्रेशन, झगड़ा ऐसा नहीं हुआ? आप ध्यान से सोचेंगे तो ऐसा ही होगा, क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकले अशांत, वो व्यक्ति कभी प्रसन्न रह ही नहीं सकता है। इसलिए ब्रह्मा जी तो बड़ा ही सेफ रास्ता अपना रहे कि मैं भगवान के चरणों में आत्मसमर्पण कर दूँ, क्योंकि वही मुझे इससे निकाल सकते हैं, और यदि मैं ऐसा करूँगा तो ये कल्याणप्रद है, हाँ, समस्त सुख देने वाला है। आकाश भी अपने विस्तार की सीमाओं का अनुमान नहीं लगा सकता, ते जब भगवान ही अपनी सीमाओं का अनुमान लगाने में अक्षम रहते हैं तो भला दूसरे क्या कह सकते हैं, कर सकते हैं। यहाँ पर बोला गया कि भगवान ही अपनी सीमाओं का अनुमान नहीं लगा पाते, कोई ऐसी वस्तु नहीं है जो भगवान नहीं कर पाए। इसका मतलब श्रील प्रभुपाद बताते हैं कि भगवान अपनी सीमाओं का अनुमान लगाते हैं, उतनी देर में भगवान की सीमाएँ और बढ़ जाती हैं। भगवान और लगाते हैं, उतनी देर में सीमाएँ और बढ़ जाती हैं। जितना हम भगवान के पास जाते हैं, हाँ, हमें लगता है कि हम भगवान को जान गए होंगे, हमें लगता है अरे अभी तो हम भगवान को जाने ही नहीं। हाँ, जो भगवान से दूर है वो कहते हैं I know God, I know God. लेकिन जो भक्त होते हैं वो कहते हैं I don't know God. जैसे ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि मैं तो समझता ही नहीं हूँ कि है कौन, क्योंकि भगवान के जितना आप करीब जाते हैं उतनी उनकी ऐश्वर्य, उनके आ, उनकी शक्तियों के बारे में पता चलता है। तब हमें एहसास होता है नहीं जानते। <laughs> हाँ, तो कौन उनके बारे में समझ सकता है। इसलिए उनको आत्मसमर्पण कर देने में ही भलाई है, उसी में समस्त सुख मिलता है, ऐसा ब्रह्मा जी यहाँ बता रहे हैं। अतएव इस शूद्र, इस शूद्र लोक के लोगों को प्रभुपाद कह रहे हैं ब्रह्मा का आदेश कृपा पूर्वक मानना चाहिए। और अच्छा यही होगा कि भगवान की शक्तियों की नाप जोख ना करें। हम्म, क्या ये सही है? टेस्टिंग ना करें, हर जगह टेस्टर ना लगाएँ, हाँ, इससे हमारी गति रुक जाएगी। उनके चरण कमलों पर आत्मसमर्पण कर दें, उनकी शक्तियाँ असीम हैं, जैसे कि वेदों द्वारा पुष्टि होती है। वे सबों के बड़े हैं, अन्य लोग यहाँ तक कि समस्त जीवों में श्रेष्ठ ब्रह्मा जी भी स्वीकार करते हैं कि हमारे लिए यही सर्वोत्तम होगा कि उनकी शरण ग्रहण करी जाए। और उसके, उसके, उससे होने वाले बेनिफिट को, उससे होने वाले, उससे होने वाले आनंद को आप थोड़े दिनों में देख पाएँगे। करके तो देखिए, वैसे मैंने बताया आनंद तो मिलता है, लेकिन बीच बीच में जो हमारे हृदय में ये इंद्रिय तृप्ति की भावनाएं आ जाती हैं, ये उस सारे आनंद को भंग कर देती हैं और हमारी गति वहीं पर रुक जाती है। इसलिए मनुष्य को चाहिए कि चौरासी लाख योनियों में शरीर के बार बार बदलने के बाद प्राप्त अपने मनुष्य जीवन को बर्बाद न करे। हाँ, पारिवारिक योजनाओं में, आर्थिक योजनाओं में, राजनैतिक योजनाओं में, वैज्ञानिक योजनाओं में, हाँ, और अपना जीवन भौतिक सुख के हेतु व्यर्थ न गंवाए।
प्रत्युत जीवन के समस्त दुखों को हल करने के लिए भगवान के चरण की शरण ग्रहण करें। Bhagavad Gita में भगवान का यही आदेश है, यही आदेश यहाँ पर ब्रह्मा जी भी दे रहे हैं। जो व्यक्ति Bhagavad Gita और श्रीमद् भागवत के इन दोनों द्वारा दिए गए इस आत्मसमर्पण की, शरणागति की विधि इसको अपनाने से मना कर देता है, यानी कि वो शास्त्रों को नकार देता है या डाउट रेज करता है, तो उसे अपने प्रकृति के नियमों के प्रति समक्ष आत्मसमर्पण तो करना ही पड़ेगा। देखिए, यदि आप भगवान को आत्मसमर्पण नहीं करेंगे जैसा कि ब्रह्मा जी यहाँ बता रहे हैं, तो आपको प्रकृति के आगे तो आत्मसमर्पण करना ही पड़ेगा। हम्म? प्रकृति के आगे हम आत्मसमर्पण करते हैं कि नहीं? कर चुके हैं ऑलरेडी। हम जानते हैं कि हम बढ़ती हुई उम्र को रोक नहीं सकते, हम जानते हैं कि हम अपनी बीमारियों को रोक नहीं सकते, शरीर के अंदर होने वाली बीमारियों को रोक नहीं सकते, हम जानते हैं कि हम अपनी मृत्यु को रोक नहीं सकते, तो हम ऑलरेडी आत्मसमर्पण कर चुके हैं। हाँ, तो या तो भगवान के सामने समर्पित हो जाए, नहीं तो प्रकृति के सामने समर्पित होंगे। और प्रकृति कौन है? प्रकृति भी भगवान के आगे ही नतमस्तक है। गीता में भगवान बोलते हैं मध्या मया अध्यक्षेन प्रकृति सूयते सा चराचरन, कि प्रकृति भी मेरे ही अंडर में है। इसलिए अल्टीमेटली आप भगवान के अंडर में तो गए, then why to go through this प्रकृति? क्यों ना भगवान के अंडर जाया जाए, क्यों ना क्यों प्रकृति के थ्रू भगवान के अंडर में जाया जाए? वो जबरदस्ती हो जाएगा कि जबरदस्ती आपको घुटने टेकने पर मजबूर करना पड़ा प्रकृति के द्वारा। क्यों ना हम अपने आप ही भगवान के आगे हाँ हस्त वो नतमस्तक हो जाएं। तो यहाँ बता रहे हैं कि जीव पदार्थ की तुलना में श्रेष्ठ शक्ति होने के कारण चाहे तो भगवान को आत्मसमर्पण करे या प्रकृति को करे। भगवान को यदि करेगा तो सुखी बन जाएगा, लेकिन प्रकृति को करेगा तो दुखी रहेगा, जैसा कि हम हैं, ऑलरेडी हैं। अतएव समस्त दुखों के अंत का अर्थ है भगवान को आत्मसमर्पण करना, क्योंकि यह आत्मसमर्पण की प्रक्रिया प्रक्रिया स्वयं ही भवच्छिदम सुमंगलम, हाँ, बहुत ही बहुत ही कष्टों को दूर करने वाली और सुख देने वाली समस्त कल्याण का स्रोत है। भगवान को आत्मसमर्पण करने का अर्थ क्या है? भगवान को आत्मसमर्पण करने का अर्थ है अपनी मन की मन घड़ंत रीति रिवाज सभी चीजों को त्याग दे, सर्वधर्मान परित्यजे मामेकम शरणं व्रज, और केवल भगवान के प्रति समर्पित करे, यानी कि भगवान की बताई गई चीजों को एज इट इज करे, जो कि उन्होंने Bhagavad Gita श्रीमद् भागवतम बताई है और जो कि गुरु परंपरा द्वारा हमें मिलती है, उस पर हम डाउट ना करें और अपने जीवन में संकल्प करें, हाँ, कि हम ये करेंगे ये करेंगे, और करके देखें, उसका लाभ देखें। और बीच में जो हमें कंफ्यूज करने आते हैं लोग, सिचुएशंस, उससे बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। ये डिटर्मिनेशन करें कि I I am committed to this now, क्योंकि मुझे इससे सुख मिला था और वो सुख की बढ़ोतरी होगी। लेकिन बीच में अगर दूसरा, देखिए दो नाव में पांव रखेंगे तो हमेशा समस्या आएगी। हाँ, इसलिए शास्त्रों की बात को मान के हमें भगवान को शरणागति करना है, ऐसा ब्रह्मा जी नारद मुनि को बता रहे हैं। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय।